नमस्कार दोस्तों, मैं पूनम आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने cooking channel cook with Poonam में। दोस्तों, आज हम चिप्स बनाएँगे। जैसा कि आपको पता है, होली आने वाली है तो इस समय हम लोग ज़्यादातर चिप्स, पापड़ यही सब बनाते हैं। तो मैंने आलू का सिंपल चिप्स बनाया है। तो चलिए बनाते हैं और देख लेते हैं कि इसको हमने किस तरह से बनाया है। मगर उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करिएगा और जो बगल में घंटी का निशान है उसको भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो आलू का चिप्स बनाने के लिए देखिए हमने ये आलू ले लिए, जिसको हमने अच्छे से धुल के और छील के फिर हमने पानी में धुल के डाल दिया है। और इसको हमने पानी में ही रखा है क्योंकि अगर ये पानी से बाहर रखेंगे तो काला पड़ जाएगा। अब एक हमने इसमें पानी लिया है जिस पे हम कट करेंगे, क्योंकि इसको हमको डायरेक्ट पानी में कट भी करना है। तो हमने जो एक छोटा सा ड्रम ले लिया है जिसमें हम सारे चिप्स को कट करके और रखेंगे। तो ये देखिए हमने पहले सीधा सीधा कट किया है और जब हमने इसको घुमा दिया है तो हमारा ये जाली जैसा कट गया है। तो जाली वाला मैंने पहले भी शेयर किया है, उसका लिंक मैं दे दूँगी तो आप देख लीजिएगा। और इसको मैंने सीधा सीधा ही बनाया है। तो इसी तरह से हम सारे आलूओं को कट कर लेंगे और पानी में ही हम इसको रखेंगे, क्योंकि अगर हमने पानी से बाहर रखा तो ये काला पड़ जाएगा। जब हमारे सारे चिप्स कट कर हो गए हैं तब हमने ये देखिए पानी रख दिया है और पानी में हमने नमक डाल दिया और चिप्स को हमने करीब उस पानी से निकाल के एक बार और दूसरे पानी से हमने उसको धुल दिया है। और पानी हमारा उबल रहा था, इसमें हमने नमक डाल दिया है। अब हम इसमें चिप्स डाल देंगे सारे और उसके बाद इसको हम हल्का सा एक बॉयल आने तक इसको हम बॉयल करेंगे। तो अभी हमने चिप्स डाला है तो थोड़ा ठंडा हो गया था। अब देखिए उबलने लगा है और इसको ज़रा सा हम इसको स्पून से नीचे का हिस्सा ऊपर कर देंगे और ऊपर का नीचे। और जब ये हमारा हल्का सा उबल गया है, मैंने उसको छान के और देखिए सूख, धूप में फैला दिया है। और उसके बाद दो दिन लगे हैं सूखने में, तो ये सूख के देखिए तैयार हो चुका है। अब चलिए मैं आपको फ्राई करके भी दिखा देती हूँ। तो हमने कढ़ाई में तेल डाल दिया है और तेल हमारा गर्म हो गया है और ये हमने देखिए चिप्स इसमें डाल दिया और इसको हम फ्राई कर देंगे। तो इस तरह से हमने चिप्स को बनाया है। जनरली ये तो कॉमन है, सारे लोग बना लेते हैं। तो मैंने भी बनाया होली में, तो सोचा आपके साथ शेयर कर दूँ। पिछले साल मैंने रंग बिरंगे चिप्स बनाए थे, जिसका लिंक मैं दे दूँगी, आप देख लीजिएगा। बहुत ही खूबसूरत बना था और अगर कोई मेहमान आ जाए तो उसके साथ में सर्व करने में बहुत ही सुंदर लगता है। तो आप उसको देख लीजिएगा, मैं उसका लिंक दे दूँगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगी और कोशिश करूँगी कि मैं कमेंट बॉक्स में भी दे दूँ। तो चिप्स हमने बना लिए हैं और अब मैं देखिए इसको सर्व कर देती हूँ। और इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ा सा नमक ऊपर से छिड़क दिया है। आप चाहें तो लाल मिर्च या जो भी आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग जीरा जो भी आप चाहते हो, आप उसको छिड़क के सर्व कर सकते हैं। मैंने थोड़ा सा चाट मसाला सर इस पर छिड़क दिया है। तो हमारा चिप्स देखिए बनके तैयार हो गया है और बहुत ही टेस्टी बना है और देखने में भी देखिए कितना अच्छा लग रहा है। तो उम्मीद है आपको भी पसंद आएगा और अगर पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करिएगा और जो बगल में घंटी का निशान है उसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। फिर मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।